आज चायल्ड लाइन चमबा द्वारा चमबा उपमंडल की रूपुनी पंचायत के गाउं रूपुनी में आउट रीच कार्यक्रम के माध्यम से गाउं वासियों से सीधा समवाद किया गया। कार्यक्रम के दौरान टीम मेंबर काजुराम वरीता कुमारी द्वारा बाल यौन शोशन वर अन्य बाल संरक्षन मुद्धों सहित कोविड-19 की गंभीरता के साथ साथ क्षेत्र में रहने वाले लोगों वर उनके बच्चों को चायग लाइन के टोल फ्री नमबर 1098 की विस्त अति निर्धन, बाल विवाह से ग्रसित, बाल मजदूरी से ग्रसित, छेरचार से पीरित वर अन्य किसी भी कारण से शोशित बच्चों हेतू चायल्ड लाइन के माध्यम से दी जाने वाली सेवाओं की विस्तरत जानकारी प्रदान की गई। प्रामीनों को बच्चों को प असुरक्षित स्पर्ष, असुरक्षित स्पर्ष के बारे में भी गंभीरता से चर्चा की गई। इसके साथ साथ क्षेत्रवासियों को COVID-19 की गंभीरता के संबंद में जागरूप किया गया। उन्हें इस संबंद में सरकारी दिशा निर्देशों का पालन करने वा इस समाजिक भागीदारी हेतु आवाहन किया गया। इस दौरान लोगों को समाजिक दूरी का पालन करने हेतु भी कहा गया। इसके साथ साथ लोगों से यह भी आवाहन किया गया कि यदि इस दौरान कोई अतिनिर्धन परिवार हो तथा जिसे कहीं मजदूरी ना मिल रही हो या उसके परिवार हेतू खाने पीने की समुचत व्यवस्था ना हो मास्क या सैनिटाइजर की आवश्यक्ता हो तो इसकी सूचना भी चायल्ड लाइन के टोल फ्री नंबर 1098 पर दी जा सकती है ताकि चानबीन के बाद ऐसे परिवारों की मदद की जा सके। इसके साथ लोगों को यह भी बताया गया कि यदि अति आवश्यक्त कार्य ना हो तो वे चमबा शहर में ना आएं और इसके साथ साथ भीर भाड भरी जगह से भी दूर रहें वा मास्क पहनें। लोगों को गुडिया हेल्प लाइन 1515 के बारे में भी विस्तार पूर्वक बताया गया।